Volkswagen ने इंडिया में अपनी फर्स्ट electric car को शोकेस कर दिया है। हालाँकि कंपनी ने अभी इसको लॉन्च नहीं किया है, लेकिन कंपनी ने ये दिखा दिया है कि उनकी पहली electric car कौन सी होने वाली है। तो ये है Volkswagen की ID4. अब इस electric car के साथ में Volkswagen क्या कुछ ऑफर करने वाला है, सारी जानकारी मैं आज के वीडियो में आपको देने वाला हूँ। ये गाड़ी जो है वो इंडिया से बाहर ऑलरेडी बेची जाती है। इंडिया में आज इसको अनवील कर दिया गया है। क्या कुछ ऑफर किया जा रहा है, एलईडी हेडलाइट्स आपको देखने को मिलेंगे, कनेक्टेड डीआरएल सेटअप आपको देखने को मिलता है और जो Volkswagen का लोगो है ये भी इल्यूमिनेशन के साथ में आता है। हालाँकि यहाँ पर अगर आप देखोगे तो फॉग लैम्प वगैरह ऑफर नहीं किया जाता, लेकिन फ्रंट में पार्किंग सेंसर्स आपको मिल जाएँगे। साथ ही अगर ऊपर की तरफ अगर आप देखते हो तो वहां पर कैमरा नजर आ रहा है, यानी कि ये गाड़ी जो है वो एडास फीचर्स के साथ में देखने को मिलेगी। अब ओवरऑल फ्रंट से गाड़ी जो है वो कुछ इस तरह की नजर आ रही है। थोड़ा सा क्रॉसओवर टाइप का डिजाइन यहाँ देखने को मिलता है, एसयूवी क्रॉसओवर आप इसको कह सकते हो। कैसी लग रही है आप हमें कमेंट में बता सकते हो। बाकी व्हील्स वगैरह की बात करें तो यहाँ पर जो है आपको 19 इंच के ये अलॉय व्हील्स देखने को मिलेंगे। सभी व्हील्स में आपको कंपनी डिस्क ब्रेक ऑफर करेगी। और ORVM पे अगर आप देखते हो तो यहाँ एलईडी टर्न इंडिकेटर नजर आता है और डोर हैंडल भी आपको थोड़ा सा अलग टाइप का देखने को मिलेगा, मतलब ये अंदर की तरफ है और ये बाहर नहीं आता। इसमें नीचे एक बटन दिया गया है, उसको जैसे ही आप प्रेस करते हो तो गेट जो है वो खुल जाते हैं और रूफ रेल्स वगैरह आपको नजर आएंगे। और यहाँ पर सनरूफ जो है वो आपको नहीं देखने को मिलेगा, मतलब ये गाड़ी सनरूफ जो है वो ऑफर नहीं करने वाली है। चार्जिंग पॉइंट वगैरह की बात करें तो यहाँ पर कुछ इस तरह का आपको नजर आएगा। है फास्ट चार्जिंग ऑब्वियसली ये गाड़ी जो है वो ऑफर करेगी। अब चार्जिंग टाइम वगैरह कितना है वो अभी कंपनी ने कुछ भी नहीं बताया है। और रियर सेक्शन की बात करें तो यहाँ भी आपको कनेक्टेड टेल लाइट सेटअप देखने को मिलेगा और ये एलईडी लाइट का जो डिज़ाइन है वो काफ़ी अच्छा नज़र आ रहा है। बाकी ऊपर आपको शार्क फिन एंटीना देखने को मिल जाता है। रियर में अगर आप देखोगे तो फ्लोटिंग रूफ टाइप डिज़ाइन आपको यहाँ पर दिया गया है। ओवरऑल गाड़ी का एक्सटीरियर जो है वो दिखने में काफ़ी अच्छा नज़र आता है और एक्सटीरियर की तरह ही इंटीरियर भी इस गाड़ी का काफ़ी अच्छा नज़र आएगा। बड़ा टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम यहाँ ऑफर किया जा रहा है। साथ ही जो इन्फो डिस्प्ले है वो लगभग 5.3 इंच का आपको देखने को मिलता है। गाड़ी की सभी इन्फॉर्मेशन वहाँ आपको देखने को मिल जाती हैं। फाइव सीटिंग ऑप्शंस के साथ में गाड़ी आती है। बूट स्पेस जो है वो काफ़ी बड़ा यहाँ पर आपको मिलेगा और इलेक्ट्रिक टेल गेट यहाँ ऑफर किया जाता है, यानी कि बटन आपको दबाना है, टेल गेट खुल जाएगा और ऊपर बटन दिया है उससे आप दबाओगे तो टेल गेट जो है वो बंद हो जाता है। अब ये कुछ चीज़ें आपको इस गाड़ी के डिज़ाइन में देखने को मिलती हैं। बात करें गाड़ी की बैटरी रेंज की तो इस गाड़ी को ऑलरेडी जैसा मैंने कहा कि बाहर कंपनी जो है वो बेचती है और वहाँ पर आपको दो बैटरी पैक्स मिलते हैं। बेसिकली ये गाड़ी सिंगल मोटर डुअल मोटर के साथ में आती है। सिंगल मोटर के साथ में 55 किलोवाट आवर का बैटरी पैक मिलता है, डुअल मोटर के साथ में 77 किलोवाट आवर का बैटरी पैक मिलता है। रेंज जो है वो 400 किलोमीटर प्लस की आपको ये गाड़ी ऑफर करेगी। जैसा मैंने पहले कहा, कंपनी ने अभी कुछ भी अनाउंस नहीं किया है कि कौन सा बैटरी पैक इंडिया में आएगा, कौन सा नहीं आएगा, क्या रेंज इंडियन मार्केट के हिसाब से ये ऑफर करेगी। तो ये सारी चीज़ें अभी कंपनी ने कुछ भी डिस्क्लोज नहीं की हैं और जब इस गाड़ी को ऑफिशियली लॉन्च किया जाएगा प्राइस के साथ में, तभी कंपनी बताएगी क्या बैटरी पैक हमें मिलेगा और किस कीमत पर। बाकी इसके कॉम्पिटिशन की बात करूं तो लगभग इसी साइज और इसी बैटरी पैक के साथ में हमें BYD की तरफ से एटो थ्री देखने को मिलती है, जो कि लगभग तैंतीस लाख के आसपास हमें देखने को मिलती है। हालांकि एमजी भी जल्दी ही अपने नए electric car जो है वो भारतीय बाजार में लॉन्च करने वाला है। तो कंपटीशन जो है वो काफ़ी ज़्यादा होने वाला है इंडियन मार्केट में ईवी सेगमेंट के अंदर। और टाटा भी जल्दी हैरियर को इलेक्ट्रिक अवतार में लेकर आने वाला है, जो कि साइज़ के मामले में काफ़ी सिमिलर आपको देखने को मिलेगी लेंथ वगैरह में। हालांकि हाइट वगैरह तो हैरियर की काफ़ी ज़्यादा है। बाकी आपको Volkswagen की ID4 कैसी लगी आप हमें कमेंट में बताएं। वीडियो पसंद आया लाइक करें और इसी तरह के वीडियो देखना चाहते हैं तो सब्सक्राइब।